हलो students कैसे आप सभी मैं dr. view व्यास आज आप लोगों से जिस टॉपिक पर discussion करने वाले हूं तो 하면 reproduction health भिया तोपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बोलना चाहूंगी कि students please a pnk 2020 के लिए target जो है उसको fix रखिए अपने mind में और उसके लिए काम करना शुरू कीजिए और वो ये होगा कि आप अपने path को नहीं छोड़े वो path है आपका NCRT आपको सरफ NCRT पे focus करना है क्योंकि questions हमारे इसी में से आते है detail study में आप मत जाएए क्योंकि अभी आपके पास में ना तो time है और मुझे लगता है कि इतना अगर आप पड़ लेंगे तो need 2020 आप clear कर लेंगे तो focus करिए अपने सिरफ target पे उसके लिए एक step आपको करना चाहिए वो ये है कि आपको कोई test series जरूर join करनी चाहिए वो test series या तो offline हो सकती है या फिर online हो सकती है हमारे prep online पर भी test series available है जो कि आपको chapter wise test भी लेती है और आपको full syllabus का test भी होता है अगर आप उसे join करना चाहते है तो आप उसे join कीजिए अगर आप offline join करना चाहते है तो आप उसको join कीजिए reason ये रहेगा test series join करने का कि जितने questions को आप ज्यादा solve करेंगे आपके mind में वो ज्यादा अच्छे से हम ये बोलते हैं कि fit हो जाएंगे या फिर learning capacity आपकी बढ़ेगी क्योंकि एक time पे अगर आप माल लीजे कि आपने अगर 45 questions भी botany के और 45 questions भी आपने zoology के solve किये तो at least उन 45 questions को दुबारा कभी भी पूछा जाएगा वो आपको याज जरूर रहेंगे next time, next 45, botany से and 45 zoology से आप करेंगे and then आप 90 questions को all कर पाएंगे sometime ऐसा भी होगा कि कहीं कहीं आप अटकेंगे, जब जहां आप अटकेंगे उस topic को जब आप पढ़ेंगे तो आपका वो topic भी clear हो जाएगा तो उससे पुछे जाने वाले maximum question चाहें वो कितने भी क्यों ना हो आप उनका answer भी कर पाऊगे तो जितने ज़्यादा आप टेस्ट देते हैं उतने ही ज़्यादा आपके fundे, concept जो है वो clear होते हैं ठीक है? तो आप उस पर focus ज़रूर करिए आज का हमारा topic है reproductive health reproductive health हम किसे बोलते हैं देखे health का मतलब का है पहले तो ये समझे health का मतलब ये होता है according to WHO मतलब हम ये बोलते हैं कि total well being of human हर तरीके से हर तरीके से मतलब ये हो गया कि mentally भी, physically भी और socially तीनों ही तरीके से हम ये बोलते हैं कि वो healthy होना चाहिए अब health से अगर आप mentally की बात करोगे तो किसी भी तरह का अगर आप तनाव भी रखते हैं अगर tension भी रखते हैं अगर आप किसी भी तरह की अपने दिमाग में बोज रखते हैं तो वो भी एक तरीके से क्या है वो फिर आपकी health नहीं कहलाएगी हना आप unhealthy कहलाएगे mentally, reason ये क्योंकि आपने तनाव जो है उसको पाल के रखा है और तनाव अगर आपने पाल के रखा है तो आपको मान के रख चलिए कि उसका effect आपकी physical जो आपकी health उस पे भी पड़ेगा और उसके साथ में आपके social health पे भी पड़ेगा social health ऐसे है कि अगर आप frustration दिखाएंगे हर बात पर अपने अगर अपने मम्मी को अपने पापा को और अपने friends को तो हो सकता है मेभी वो शहएद अगली बार आपसे बात करना भी बंद कर दे तो आपका mentally healthy होना बहुत ज़रूरी है और need 2020 की preparation के टाइम पे भी ये health maintained नहीं बहुत ज़रूरी है दूसरी आजाती physical अगर हम बात करें तो physically तो हर तरीके से ही है अगर आपको कोई disease हो रही है तो वो भी नहीं होना चाहिए उसी के साथ में अगर हम यह बोलते है कि environmental condition की वज़े से अगर आपको किसी food की अगर आपको कमी होती है अगर आपको shelter की कमी होती है clothing की कमी होती है तो उसका effect भी आपकी physical life भी पढ़ता है और आपकी social life भी पढ़ता है तो वो भी well being होना मतलब उसकी भी हम बोलते कि proper quantity होनी चाहिए तो यह social का part है तो हम यह बोलते कि socially health जो है वो भी maintain नहीं ज़रूरी है आपका जो हम बोलते कि ambience जो है वो भी healthy होना ज़रूरी है आपका सबके साथ में terms अच्छी होनी ज़रूरी है क्योंकि अगर उनके साथ में terms अगर अच्छी नहीं होगी तो देन वो आपको तनाव देंगे और तनाव अगर आपको वो देते हैं तो वो आपके physical effect करेगा यानि हर तरीके से जब आप क्या होंगे हर तरीके से आप सही रहेंगे तभी आप healthy कहलाएंगे तो WHO ने हमें health की definition दिये total well being of human mentally, physically and socially ठीक है यहाँ हम बात कर रहें reproductive health की reproductive health का मतलब यह हो गया कि reproduction से related किसी भी तरह की disease का होना यानि कि sexually transmitted disease या फिर हम यह बोल सकते हैं कि reproductive health का मतलब यह हो गया कि कोई couple है वो infertile couple है उसको अगर हम यह बोलते हैं कि babies जो है वो अगर वो उसके wish करते हैं अगर वो नहीं हो पाते हैं तो वो भी उनकी healthy जो life है उसको effect कर रहे है तो वो उनकी reproductive health का part हुई इसी के साथ में हम यह बोलते हैं कि अगर किसी भी अगर हम यह बोलते हैं जच्चा या बच्चा याने कि जिसने बेबी हुआ है जिसने बेबी का बर्थ किया है तो वो जो newborn baby है उसकी health after delivery अगर उसकी proper हम यह बोलते हैं उसका nourishment नहीं होता है जिसकी वज़े से आपकी society unhealthy होगी और आपकी society unhealthy होगी तो उसका effect भी आपको पड़ेगा याने reproductive health जो है वो चारो तरीके से हम बात करें बट उनका main point जो है वो reproduction ही है चीकर तो reproduction से related जितनी भी situations हैं उनके उपर सब पर ही हम इस topic के अंदर बात करेंगे reproductive health में याने कि infertility है उसके बारे में भी बात करेंगे अगर reproduction की वज़े से birth rate बढ़ रही है तो उस birth rate को control कैसे कि आ जाए उसके बारे में भी हम इस topic के अंदर बात करेंगे ठीक है और हम यह बोल रहे है कि अगर sexually reproduction के time पे कोई disease है उसका अगर एक partner से दूसरे partner में transfer हो रहा है तो उसके बारे में भी हम इस topic के अंदर बात करेंगे ठीक है तो reproductive health के अंदर अब हम start करते है हमारा topic चलिए एक picture आपके mind में clear हो चुकी है अब हम यह बात करें reproductive health program अगर हिंडिया के अंदर initiate हुए तो कब हुए 1951 के अंदर यह initiate हुए सबसे पहला question उसका answer भी हमें मिल गया है यह देखिए हमने first question का answer कर लिया है now the second major task of reproductive and child health care programs are to aware people about the reproduction related aspects provide facilities and support to create a reproductive healthy society अभी देखिए reproduction child health care जो है इस programs में क्या किया जाता है क्या किया जाना चाहिए तो पहली चीज़ तो यह है कि reproduction से related जितनी भी यह सब चीज़े हैं जैसे मैं बोल रही हूँ आपको कि अब जैसे for the example infertility है अगर किसी couple के अंदर लेकिन अगर वो किसी technique को use करते हैं उस technique को use करने की वज़े से उनकी wish complete होती है कि उनको baby जो है उनको possible है और यह चीज़ होनी चाहिए अगर ऐसा नहीं होगा तो वो socially क्या करेंगे टॉर्चर कर सकते हैं उस particular infertile couple जो couple है उसको यह भी रहुनको baby नहीं होगा तो उस condition में भी वो उसको क्या करेंगे हम बोलते हैं कि उसको torture ही करेंगे अपने comment से या फिर अपने behavior से तो यह जो चीज़ है awareness जब अगर उनको होगी कि नहीं है that is possible और यह जो है इसकी वज़े से किसी का character decide ना करके बजाए हम उसकी विश्की दरफ ध्यान दे कि यह किस तरीके से हुई है techniques के थूँ हुई है scientific techniques के थूँ यह चीज़ हुई उसको accept करें तो यह acceptance तब ही आपाएगी जब उनको awareness होगा दूसरी चीज़ जैसे कि for the example कि child की क्या जो baby का birth होआ है उसकी health कैसे maintain रखी जाए उसकी surroundings कैसी होनी चाहिए उसको feed कैसे करवाना चाहिए माल लीजे कि उसको mother feed जो है उसको six month तक करवाना चाहिए उनको कितना खाना किस quantity में देना चाहिए यह जब तक awareness नहीं होगी तो बच्चों के अंदर भी healthy life नहीं आएगी उसके साथ में अगर कोई couple है उसको knowledge नहीं है कि हमारे बार बार continue pregnancy की वज़े से जो birth rate increase हो रही है जिसकी वज़े से population increase हो रही है और population increase होने की वज़े से हमें food, shelter and clothing इसकी requirement जो है वो fulfill नहीं हो पारी है पुरापर तरीके से तो यह भी awareness नहीं होने की वज़े से होता है तो जितने भी लोग है उनको aware करना और कैसे pregnancy को delay किया जा सकता है कैसे contraceptive devices का use किया जा सकता है ताकि pregnancy delay हो इन से चीज से aware करवाना यह important है यह part है इस program का जिसमें आता है reproduction and child healthcare program जिसमें aware किया जाता है इन सभी चीजों से related लोगों को कि उनको awareness होनी चाहिए कि यह किस वज़े से हो रही है इसके क्या हमें नुकसान है और हमें इसको कैसे use में लेना चाहिए ठीक है दूसरी अब यह जितनी भी चीज़ें ऐसा ही नहीं है कि केवल इस program के तहत हम केवल उनको awareness ही दे या फिर मैं भाशा नहीं दूँ केवल मैं आपको बताऊ नहीं उससे related facilities भी आपके पास में होने चाहिए facilities से मतलब यह हो गया कि जैसे infertile कपल है उनको अगर test to baby की test to baby की वो विश कर रहे है तो test to baby के लिए proper techniques proper हम यह बोलते हैं कि जो equipment चाहिए होते हैं वो hospital में doctors और यह सब चीजे जो है वो available भी होना चाहिए और वो हर जगह available होगा तब ही क्या हो पाएगा उसका maximum use किया जा सकता है इसी के साथ में अगर contraceptive devices के बारें बात करें जिसकी वज़े से pregnancy delay होती है तो वो चीजे भी available होनी चाहिए अगर वो devices available नहीं होगी वो facilities available नहीं होगी तो कैसे जो birth rate है उसको control किया जा सकेगा केवल भाशन देने से बात नहीं होगी उन facilities को provide भी करना पड़ेगा हर जगह चाहिए वो कोई rural area हो चाहिए वो कोई urban area हो हर जगह वो facilities provided होनी चाहिए तभी वो program जो है वो successful हो सकेगा चाहिए उसमें medicines आ रही हो चाहिए बच्चे के nourishment के लिए किसी भी तरह की चीज आ रही हो चाहिए food हो, चाहिए clothing हो ये सभी चीजे जो requirements रहती है वो सब चीजे भी available जब होगी तभी ये program जो है वो successful रह पाएंगे तो ये main aspects रहते है reproduction and child health care के चलिए, आगे बात करते हैं तो इनसे related question आएंगे तो आप solve कर पाएंगे चलिए, ये आपका केवल introductory part है जो NCRT के अंदर दिया गया है जो एक theoretical basis में दिया गया है लेकिन क्योंकि वो इतना theory भी दिया होदा है उसको read भी नहीं करते है तो मैंने उसको points के तरू, chart के तरू आपको provide कर दिया आसानी से आप read कर सकोगे इनसे पूछे जाने वाले questions जो है उनका भी आप answer कर पाऊगे for the example population अगर हम बात करें तो 90s के अंदर world population कितनी थी 2 billion के आसपास लेकिन जब उसको 2000 के अंदर अगर हमने जब उसको अपस से population जो है उसको count किया तो हमें मिली कितनी 6 billion यानि कि birth rate जो है वो बढ़ रही है अब आजाते हैं इंडिया में अगर बात करें तो वो जो हमारी independence से पहले जो हमारी हमें बोलते हैं कि population जो थी यानि कि जितनी अभी जिस तरीके से birth rate बढ़ रही है according to this 33 सालों बाद में तो क्या हो जाएगा 33 सालों बाद में तो ये जस्ट क्या हो जाएगी डबल हो जाएगी पर ये 2001 के according 2020 में आ चुके हैं तो almost हम लोगा ने 33 के आधे साल तो हमने cross करी लिए यानि कि थोड़ा और हुखे 10 से एक साल और तो उसके बाद में अगर इसी तरीके से birth rate बढ़ी तो हमारी population जो थी 2000 में उसकी जस्ट डबल होगी डबल का मतलब क्या हो गया ये वन बिलियन है तो ये कितनी हो जाएगी सोच के देखिए तो birth control बहुत ज़रूरी है और इसके लिए awareness बहुत ज़रूरी है ठीक है चलिए आगे बढ़ता है next आ जाता है next है reason for the population explosion ये क्या reason क्या है देखें reason तो ये है कि increased health facilities दूसरा है better living condition अभी क्या हो गया environment जो है अभी हम चाहते थोड़ी न है कि death rate बढ़े ऐसा नहीं हम चाहते है ठीक है लेकिन that is a condition अभी क्या हो गया है कि हमारी facilities बहुत जादा बढ़ गई है ठीक है और थोड़ा सा मारी living जो हम ये बोले conditions जो है वो भी better हो गई है इसकी वज़े से death rate जो है वो कम हो रही है diseases कम होगी तो आप जितने ज़्यादा aware रहेंगे अपनी health को लेके तो उतनी है आपकी क्या होगी हम ये बोलते हैं कि age life जो है वो आपकी बढ़ेगी तो और जो हम ये बोल रहे हैं कि जो भी नए आने वाले newborn babies है उनकी भी better life style की वज़े से उनकी भी क्या होगी हम ये बोलते हैं कि age जो है वो बढ़ेगी चूंकि age बढ़ेगी तो population बढ़ेगी क्योंकि death rate जो है वो तो हमारी क्या हो रही है कम हो रही है इसकी वज़े से तो death rate कम हो रही है बढ़ बढ़ती जा रही है and infant mortality rate वह भी क्या हो रही है decline हो रही है ठीक है ना तो ये दो ये थीन conditions है जिनकी वजह से हम ये बोल रही है जो population है वो increase हो रही है increase in number of people in reproduction reproducible age तो देखें ये भी एक चीज है क्योंकि देखें अगर मान लीजे for the example, अभी दस बेबी है वो अभी newborn babies है अभी ये 10 है ठीक है और हम लोगों ने कोई भी हम बोलते हैं कि birth control program उसको follow नहीं कर रहे है 10 babies है next जो है फिर हमने बोला कि और मतलब ये 10 babies है ये क्या होंगे अपने पुरा childhood को cross करेंगे then puberty and then reproductive stage तो वो क्या होंगे 10 लोग होंगे ठीक है अब जो नए पैदा हो रहे हैं वो कितने है 20 है 20 है तो ये 20 अब क्या करेंगे 20 जो है अपना चाइल्ड हुड है उसको cross करेंगे puberty and then ये भी reproductive में तो आप क्या देखोगे जो reproductive वाली जो क्योंकि अगर birth rate बड़ी तो जितने जादा बच्चे होंगे फिर जब ये अपनी reproductive वाली stage में आएंगे तो इनकी quantity क्या होगी जादा होगी तो जहां 10 babies जो बड़े हुए तो उन्होंने अपने reproductive life में 10 बच्चे पैदा किये बट चुंकि birth rate बढ़ रही है तो reproduction करने वाले जो couples है उनकी भी तो एक time पर क्या होगी उनकी भी तो quantity बढ़ेगी अभी कितनी होगी वो 20 होगी तो 20 अभी अगर उन्होंने babies जो है उन्होंने pregnancy हुई और देन babies का birth हुआ तो उस condition में कितने babies हुए 20 यानि कि देखिए 10 हो रहे थे फिर उसके बाद में क्या हो गया 20 अगली बार अगर फिर बेब जो birth हम बोल रहे है कि control नहीं हुआ तो जितने ज़्यादा babies होगे उनकी जब reproductive life आईगी तो उतने ही couple ज़्यादा हुए उतने ही couple ज़्यादा हुए तो इस condition के अंदर क्या हुआ हम बोलते हैं कि ace के जो male and female याने जो couples है उनकी rate भी बढ़ रही है और उनकी rate बढ़ेगी तो birth rate भी बढ़ती रहेगी तो ये main reason है जिसकी वज़े से population increase हो रही है अब ये population increase हो रही है तो इससे होगा क्या है? इससे ये होगा कि जो हमारी basic requirements है food, shelter and cloth उनकी कमी हो जाएगी उनकी कमी होना हमारी social health को effect करेगा बिल्कुल करेगा चलिए तो ये उसकी रोल है question पूछा जाए कि अगर population बढ़ती जाती है तो इसकी वज़े से हमें क्या नुकसान है तो आपकी anxiety में मेंचन लाइन है उसी पे tick mark रखिए और इसी पे based question बनता है food, shelter and clothing इसकी हमें क्या हो जाएगी कमी हो जाएगी चलिए control measures अभी देखिए ये control measures जो है ये क्या है अभी कैसे आप इसको control कर सकते हो तो पहला तो देखो ये है कि motivate smaller families by using contraceptive method कि छोटी family ये को जो है उसको promote करें छोटी family का मतलब ये हो गया कि पहले जहां पर ऐसा होता था कि एक couple के 4 बच्चे 10 बच्चे या 13 बच्चे होते थे तो family के इतनी बड़ी होती थी फिर सोचो ये उन 13 बच्चों के और बच्चे होए तो family का size क्या होता गया बढ़ता गया हम मानते ऐसा है कि बड़ी family होती है तो then हमार घर का environment बड़ा healthy होता है हमें एक साथ रहना सीखना आता है ये बहुत अच्छी अच्छी बाते हैं बट अगर हम बात करते हैं population की तो इसकी बज़े से हमारी जो social health है उस पर बहुत effect पड़ता है क्योंकि हमारी basic requirements जो है वही पूरी fulfill नहीं हो पाती है तो better क्या है कि एक छोटी family जो उस चीज को promote करें छोटी family से मतलब यह हुआ कि parents हम दो और हमारे दो या फिर हम दो या हमारा एक ये condition होनी चाहिए चोटी जितनी ज़्यादा families होंगे अगर हम इस चीज को promote करेंगे तो अगर couple का एक ही baby है तो वो एक baby जो है वो भी क्या करेगा अपना एक ही baby जो है उसको develop करेगा तो आप देखिए after 13 generation क्या होगा कि हम यह देख भाएंगे जो population में जो change आ रहा है वो कितना कम आ रहा है लेकिन अगर यही first जो parent है उसी ने 13 बच्चे then 13 बच्चों के फिर और बच्चे हुए then वो family के और बच्चों ने और किया तो अगर 13 generation तक अब अगर देखोगे बड़ी family में तो बहुत सारे हम यह बोलते है कि population जो है उसका size जो है population का वो increase होगा तो better है smaller families जो है उसको promote करें हम दो हमारे दो या हम दो हमारे एक program से आज कर हम दो हमारे एक program बड़ा अच्छा चल रहा है चलिए इसी के साथ में एक और चीज हो सकती है कि कई बच्चे कई couples को educated couples ऐसे भी होते हैं या फिर education से मतलब उनकी mentally education से है किसी return में 11, 12, pass out ऐसे शब्द नहीं है mentally educated का मतलब यह हो गया कि उस इंसान में इतनी awareness हो कि अगर मैं किसी अपने बड़ा है अगर मैं किसी एक बच्चे को गोद लेता हूं तो इस condition में मैं एक बच्चे को एक पूरी family दे पाता हूं और दूसरा चूंकि मैंने अपना खुदगा baby जो है वो नहीं हुआ है उसकी वज़े से जो birth rate जो है उसको क्या किया है रोका है बर्थ rate अगर रुकेगी तो population अपने आप ही रुकेगी तो मैंने अपनी तरफ से एक initiative लिया हमारी population को control करने के लिए तो ये awareness भी लोगों के अंदर जगानी होगी इसे के साथ में जो marriage के लिए जो age है female के लिए 18 और male के लिए 21 क्योंकि हम ऐसा मानते हैं कि ये वो age है जिस age में कोई भी couple जो है उसको इतनी awareness देना या फिर उसकी समझने की शक्ती इतनी होती है कि जब हम उनको ये बाते समझाएं कि आपको जिस plan पे काम करना है हम दो हमारे दो या हम दो हमारे एक plan पे काम करना है या किसी बच्चों को adopt करना है तो उनमें इतना mind होगा कि वो समझ सके क्योंकि एक नादान बच्चा जिसकी बाल विवा जैसे कर दिया जाता है तो उनको ये समझाना बहुत ही मुश्किल है कि बच्चे नहीं होने चाहिए और कि इस quantity में नहीं होने चाहिए अगर ज़्यादा quantity में होंगे तो population बढ़ेगी और उसके बहुत सारे क्या होगा समझने के लायक होगा और mentally समझने के लायक एज हम मानते है female के लिए 18 और male के लिए 21 कि yes उनमें awareness पैदा करना असान होगा तो ये marriage के लिए suitable एज है इंडिया के अंदर तो इस पर question बनता है चलिए आगे बढ़ेगे तीर आजाता है कि contraceptive अभी देखें मैं contraceptive word बार-बार यूज कर लिए contraceptive वो devices है पहली बात तो हम बात करते है वो devices है या वो techniques है या वो pills है जिसके through pregnancy जो है उसको delay किया जाता है अब किसी भी contraceptive जो है उसको ideal कब बोलेंगे तो वो ideal होगा पहली बात तो वो easily available होना चाहिए कि केवल हमने किसी को ग्यान दिया कि आप ये use करिये या फिर इस technique को आप अपनाईए इसकी वज़े से pregnancy delay होगी तो ग्यान देने से नहीं होगा अगर हमने किसी physical device के बारे में बात किया किसी pills के बारे में बात किया तो वो उनको available भी होना चाहिए और असानी से available होना चाहिए चीक है तो ये एक aspect हुआ दूसरा हुआ user friendly क्योंकि जो इनसान इसको use करने वाला है अगर उसे इसको use करना नहीं आएगा तो obvious बात है कि वो उसको use करने को क्या करेगा avoid करेगा sexually किसी भी situation पर बात करना हमारी society में अभी भी इतना popular नहीं है that's why user friendly होना जुरूरी है ताकि वो जो उनका हम ये बोलते कि internal matter है वो उन तक रहे ये उनकी जो privacy है उसको effect ना होता तो वो उनको friendly होना चाहिए दूसरा no or least side effect बिलकुल ना तो उसका कोई side effect होना चाहिए और हो तो बहुत कम होना चाहिए क्योंकि side effect हुआ जैसे for the example कुछ ऐसी पिल्स है जिनकी वज़े से breast cancer भी हो जाता है तो इसकी वज़े से तो हमें इतना नुकसान उठाना पड़ेगा तो better होगा कि हम उसको use ना करें तो इसलिए contraceptive ऐसा होना चाहिए जिसका side effect जो हो या तो हो ही ना या फिर बहुत कम हो ठीक है effective होना चाहिए कि कोई भी device या technique यूज करें बट उसके बावजूद भी क्योंकि use करने के बावजूद भी अगर pregnancy हो जाती है कि baby जो है वो हो वर्थ हो उसका या pregnancy develop हो बट अगर हमने किसी ऐसी device या method को use किया जिसकी वज़े से permanent pregnancy जो है वो अब नहीं हो सकती तो इसकी वज़े से शायद हो सकता है mentally health जो है वो बिगड सकती है कपल की तो better है कि reversible हो ताकि उसको जब भी pregnancy प्लान करनी हो तो उसको प्लान कर सके should not interfere with the sexual desire और act ये भी चीज़ ज़रूरी है चलिए तो ये हुए एक ideal contraceptive के हम बोते की characteristic हमें बोते की क्या के चीज़े उसमें होनी चलिए एक condition है amniocentesis ये क्या होता है amniocentesis जो है ये actual में use किया जाता है कि कोई जब pregnancy हुई है जो baby है तो उस baby के अंदर कोई genital disorder तो नहीं है तो उस genital disorder को जानने के लिए या फिर fittest जो है उसका development proper है इसको जानने के लिए क्या किया जाता है कि हम ये बोते कि analysis किया जाता है fittal cells का और उसके substance का उसके amniotic fluid को लेकर ठीक है तो ये लेकर ये test किया जाता है बट ये क्योंकि बैंड हो गया है क्योंकि इसकी वज़े से ज़ेक्श क्योंकि genital disorder है उसको चेक किया जा रहा है याने कि उसके gender जो है उसका पता में चल जाता है कि वो baby boy है या baby girl है जिसका आजकल use किया जाता है अलग-अलग तरीके से तो इस process का use sex determination के लिए नहीं किया जा सकता sex determination अगर होता है तो हमारे इंडिया के अंदर अभी भी ये concept है कि baby boy होना अच्छी बात है baby girl जो है वो सही नहीं है तो उसकी वज़े से abortions जो है उसकी तरफ लोग जाते है जिसकी वज़े से mother जो होती उसको भी नुकसान होता है और उसके mental health जो है उसको भी नुकसान होता है चीक है तो abortion बढ़ जाएंगे और हम ये बोलते हैं कि बहुत गलत चीज है कि एक ब्रून की हत्या उसके गर्ब के समय कर देना बहुत आसान शब्दों में अगर हम बोले तो ये गलत है ठीक है तो aware होना चीज़े और बाकी ये band है reason क्योंकि sex determination के लिए band है ये sex determination इसकी true नहीं किया जाना चाहिए चले now एक और contraceptive के बारे में बात करें क्योंकि जब contraceptive के बारे में बात आती है तो sahelie जो है ये बहुत हम बोलते है most famous oral contraceptive जो बोलते है females के लिए pills होती है females के लिए use के जाते है तो question पूछेंगे sahelie कौन यूज करता है तो then females use करती है male नहीं दूसरी ये किस तरह की contraceptive pill है तो ये orally ली जाती है ये किसी तरह की हमें बोलते है physical device नहीं है या फिर कोई technique नहीं है ठीक है natural method नहीं है होती कैसी है ये non-steroidal जो है pills होती है इनको हम once a week pills भी बोलते है reason ये है क्योंकि ये pills हफते में एक बार ली जाती है और कुछ ऐसी pills भी है जिनको 21 days तरह continue लेना होता है यानि कि वो menstruation को छोड़के बाकी जोतना time में उसमें लेना होता है तो उनसे better है एक हफते में एक बार लेनी होती है ये जो है develop किसने की थी ये कोशन कही बार पूछा गया है तो CDRI जो है लखनौ उसने इसको उनके scientist ने इसको develop किया था बड़ याद रखिये कि इसके कुछ side effect होते है ठीक है तो हम ये बोरें कि बिल्कुल ये बहुत जादा highly contraceptive value है effective तो है बड़ इसके कुछ side effects है इस चीज़ पर question कई बार बना है और कई बार पूछा गया है ठीक है तो हम लोग ध्यान नहीं देते ना चोटे-चोटे words की तरफ वही से question बन जाते हैं क्योंकि theoretical है बहुत कम चीज़े हैं जो इसमें हमें बोलते हैं कि diagramatically समझने के लिए तो इस तरह की चीज़ों में हमें उल्जाने के लिए question पूछे जाते हैं ठीक है तो ये हुआ सहीली contraceptive की जब बात करते हैं तो इसके बारे में हम लोग पहले सबसे पहले पढ़ते हैं ठीक है बड़ सहीली के बारे में बिल्कुल पिल्स के अंदर बापर से पढ़ेंगे contraceptive methods जो होते हैं ये method कही तरीके के हैं एक आपका आगया natural या भी traditional method दूसरा आजाएगा physical तीसरा हम लोग बात करेंगे जब हम उसके बारे में बात करेंगे पिल्स के बारे में और एक surgical method भी है तो कहीं तरह के methods जो होते हैं contraception के लिए होते हैं अब देखें natural या traditional method आप किसको बोलते हैं natural या traditional method का मतलब यह हो गया कि जो ovum होता है और जो sperm होता है उसकी meeting जो होती उसको नहीं होने दिया जाता क्योंकि meeting अगर होगे तो fertilization होगा तो better है कि उनकी meeting ही नहीं होने दी जाए लेकिन उसके लिए कुछी device को नहीं बलकि technique को यूज किया जाता है जैसे for the example periodic abstinences इसका मतलब क्या हुआ कि जब हम जो female होती है उसके menstrual cycle के अंदर हम यह बोलते हैं कि ovulation जो है middle में होता है यानि 14 days में होता है तो अगर आप उस time period को calculate करें तो उससे पहले यानि 10th day से लेकर 17th जो day है उस period के अंदर जब ovulation का रहता है time period उस time के अंदर जो है हम यह बोलते हैं कि जो coitus है उसको क्या किया जाए नहीं किया जाए जिसकी वज़े से क्या होगा sperm जो है वो ovum तक नहीं पहुचेगा और fertilization नहीं होगा तो एक condition तो यह है दूसरी है interrupts coitus interrupts का मतलब यह हो गया कि जो insemination से पहले ही penis को बाहर निकाल देना जिसकी वज़े से क्या होगा sperm जो है वो egg तक नहीं पहुचेगे फिर एक आता है lactation यह जो है अगर कोई mother है उसको baby हुआ है तो after delivery six month तक जब तक mother जो है baby जब feed करता है mother feed लेता है तब तक उसके अंदर ovulation और जो cycle है वो नहीं होता चुँकि उसमें ovulation है cycle नहीं होता तो egg ही नहीं है तो उस time period के अंदर अगर हम यह बोलते हैं कि coitus होता भी है तो अब भी pregnancy नहीं हो पाती है तो यह उस period को हम बोलते है six month का period जब baby feed करता है तो उसको हम बोलते है lactation lactational amenorrhea that is a condition natural हम बोलते हैं कि method है यह तो यह natural method में तीन आते है तीनों के naming से कही बार question पूछ लिए जाते है कि क्या है हाना और कौन किस तरह का यह method है ठीक है तो यह bird जो है इनको word to bird आप याद रख लिजे इसका कोई side effect नहीं है बिल्कुल इनके कोई भी side effect नहीं है चलिए now आजाते है physical barrier पर physical barrier जो है देखिए कौन से condom है diaphragm है cervical caps and waltz जिसमें से condom जो है वो male and female दोनों use करते हैं diaphragm and cervical caps and waltz जो है यह female use करते है only females देखिए यह physical barriers है जिसके through जिनको हम यह बोलते है कि जिनको या तो penis पर cover किया जाता है या फिस cervix जो है उसमें plant किया जाता है जिसकी वज़े से sperm जो है वो एक तक नहीं पहुच पाता और fertilization नहीं होता तो यह चारो के चारो जो है यह क्या है हम यह बोल रहे हैं कि physical जो बोलते हैं न बैरियर्स हैं जिसमें diaphragm के बारे में पूछ लिया जाए तो यह इंट्रकोस के 6 गंटे पहले जो है diaphragm को लगाया जाता है ठीक है इसके अलावा हम यह बोलते हैं कि जो condom है या फिर walts है cervical caps हैं यह सभी वही physical हम बोलते कि barrier है जो reproductive tract जो होता उसकी को रोग देता है तो जिसकी वज़े से उसकी meeting नहीं होते है अब जो condom है उसको ज्यादा use क्यों किया जाता है उसका एक तो री हम यह बोलते हैं कि easy जो है वो disposable भी होता है easy use करने में भी easy है और इसके अलावा यह sexually transmitted disease aids वगरा जो है उसके लिए हम यह बोलते हैं कि protection देता है क्योंकि अगर genital area parts के अंदर अगर कोई भी directly अगर बोलते हैं कि contact में अगर आते हैं तो इस condition की वज़े से diseases जो है वो भी develop हो सकती है और virus जो है उसका infection भी हो सकता है चीक है तो यह बहुत वो बोलते हैं हम लोग popular है और इसके अलावा private भी है user के लिए बहुत private है प्राइवेटली उसको privacy के साथ में वो यूज कर सकता है क्योंकि इन इंडिया हम नहीं चाहते हैं कि इस topic पे हम ज़्यादा बात करें चले इंट्रा यूटेरिन डिवाइजिस इंट्रा यूटेरिन डिवाइजिस शब्द आ गया उसी से इंट्रा यूटेरिन डिवाइजिस है यानि कुछ प्लांट किया गया है लेकिन यह प्लांटेशन जो है कोई भी डिवाइज है फिजिकल यह भी फिजिकल ही है इनको जो प्लांट किया गया है यह किसी डॉक्टर या किसी एक्सपर्ट के थ्रू किया जाता है खुद user इसको use नहीं कर सकता पहली condition, चीक है, दूसरे अब ये devices कौन-कौन सी है और ये क्या करती है तो देखिए, ये devices जो होती है, ये phagocytic nature की होती है, ये spums का phagocytosis कर देती है, चीक है, तो एक condition तो ये है, दूसरी अब ये जो है, हम ये बोलते हैं कि iud's हैं, ये किस-किस तरेकी की हो सकती है, तो एक तो होती है, non-medicated iud's, उसका example है, lips lock, चीक है, इसको याद रखिए, पूछ लेते है, non-medicated कौन सी है, दूसरी आपकी आजाती, copper releasing iud's, copper releasing कौन सी है, copper T, शब्द से पैचान जाएंगे, copper 7, but multi load 375, 375, इसको नहीं पैचान पाएंगे, क्योंकि इसमें copper शब्द नहीं आए, तो इसको याद रखिए, ये दोनों शब्द याद हो सकते हैं, ये याद नहीं हो सकता, बट ये भी याद रखिए, यहाँ 7 है, कई बार कुछ और alphabet देखर भी में confuse किया जाज़ता है, ठीक है, तो multi load 375, ये जो है, copper releasing IUDs है, copper करता क्या है, copper जो होता, sperm जो होती, उसकी motility जो होती, उसको कम कर देता है, ठीक है, और जब motility कम होगी, और उसकी sperm की खुद की, जो हम बोलते हैं, capacity जो होती है, उसको भी वो कम कर देता है, जिसकी वज़े से वो egg को fertilize नहीं कर पाता, ठीक है, कुछ है hormone releasing IUDs, hormone releasing IUDs में आ जाता है, देखें, ये तो आप पैचान जाएंगे, progesta serves, क्योंगी इसमें progest word आगे ना, तो progestron hormone से relate करना तो हम समझ जाते हैं, इसमें क्या होता है, इसमें जो uterus होता है, उसको unsuitable कर दिया जाता है, for the implantation, कि implantation ना हो सके, इसी के अलावा, cervix area जो है, वहां से हम ये बोलते हैं, कि जो sperm है, उसकी entry को ही ब्लॉक कर दिया जाता है, तो question पूछ लेते हैं, कि ऐसी कॉन सी IUDs हैं, या फिर कॉन सी devices हैं, जिसके अंदर cervix जो है, उसके through, जो है, sperm जो है, उसको पॉंचने नहीं दिया जाता है, तो physical तो हैं, इसके अलावा, जो उसको unsuitable environment बनाके, उस implantation को रोग दिया जाता है, sperm को fertilize नहीं करने देते, कॉन सी hormonal releasing IUDs, ठीक है, तो ये तो hormonal effect डाव रही है, तो आप समझी जाएए, कि इसका effect सीधा uterus पे ही होगा, क्योंकि hormones uterus की wall create करने में, और बहुत सारे चीज़ें वो करते हैं, चलिए, तो आपने हमने पढ़ा है, reproduction के time पे, कुछ है, other contraceptive method के अंदर हमारे आजाते है, oral contraceptive, oral contraceptive का में आजाती है, पिल्स आजाती है, ये पिल्स जो है, actual में क्या होती है, ये hormones ही है, जैसे कि पहला तो आपका है, कि हम उसमें progestogens देते हैं, या फिर progestogens को combination में, estrogen के साथ देते हैं, अब ये कई तरीके से ली जाती है, कई पर तो क्या होता है, कि ये 21 डेस तक ली जाती है, और फिर जो menstruation period होता है, उसमें नहीं लिया जाता है, उसमें skip कर दिया जाता है, और अगें, आफ्टर वही 5-7 डेस, वापसे इनको पिल्स को लेना शूर कर दिया जाता है, ताकि pregnancy डिले हो सके, एक क्या होता है, कुछ ऐसी होती है, जिनको हम बोलते है, कि कोईटेस के बहुततर घंटे के अंदर लेनी होती है, जिसकी वज़े से अगर, फेंडिशन के fertilization हो गया, या फिर इंप्लांट नहीं हो पाता है, तो वो हम बहुतर घंटे के अंदर हम बहुते लेना, सहीली जो है, वो हफते में एक बार लिए जाती है, तो यह सभी पिल्स ही है, तो इसमें हॉर्मोन्स, या तो single progestrogens ही होंगे, या फिर उसके साथ combination में, इस्टोजन होंगे, ठीक है, अब यह करते हैं, यह क्या करते हैं, एक तो इन्हेबिट कर देते हैं, ovulation को, इनका काम है, ovulation ही नहीं होगा, ovulation नहीं होगा, तो fertilization के लिए अवेलबल ही नहीं होगा, या फिर implantation करें, implantation नहीं होने देंगे, इसके अलावा यह कर देते हैं, क्या, जो sparms होते हैं, उसके entry को भी block कर देते हैं, तो sparms के entry block हो जाएगी, तो यह बड़े important है, इसको याद रखिए आप, hormonal जो होते हैं, वो यही, या तो uterus की किसी condition को बदलेंगे, एक पे काम करेंगे, sparms जो है, उसके entry को ही रोब देंगे, injectable जो होते हैं, यह जो है, skin के नीचे injections दिये जाते हैं, और हम यह बोलते हैं कि, क्योंकि pills तो orally ली जाती है, इसको injection के थुरू देते हैं, और यह ज़्यादा effective होती pills से, ठीक है, तो यह injectable भी होते हैं, चलिए, surgical methods, इसके थुरू क्या कर दिया जाता है, किसी भी male या female जो उसको बंद्य बना दिया जाता है, sterile condition डेवलब कर दी जाती है, कैसे कर पाएंगे यह condition, यह क्या कर दी जाती है, उनकी जो tubes होती है, उनको cut करके, और उनको बंद्या जाता है, अभी जो जिस tube को cut करेंगे, उसी क्या गोडिम उनका नाम है, जैसे कि male है, तो male के अंदर wasa differences, उसको cut करके बंद्यते हैं, ठीक है, तो इसको हम बोलते है wasa tommy, female के अंदर fallopian tube को cut करके बंद्यते हैं, तो उसको हम बोलते है tubectomy, यह बट permanent है, इसके अंदर यह reversible नहीं है, कि वापस से अगर pregnancy चाहते हैं, तो उस time पे इसको हटा दिया जाए, तो ऐसा नहीं होता, यह permanent है, जिसमें permanently क्या कर दिया जाता है, sterile कर दिया जाता है male and female को, जिसकी वज़े से, या तो वसक टॉमी की वज़े से, sperm जो है, वो नहीं पहुच पाएंगे एक के पास में, और tubectomy की वज़े से, egg जो है, वो available नहीं होंगे, sperm को for the fertilization, reason tube को cut कर दिया गया है, तो उनका जो path में है, उसी को block कर दिया गया है, तो यह permanent, हम बोलते है, अब क्या हो गया है, कि इन इंडिया अगर आप देखेंगे, तो baby girl जो है, शायद मेरे ख्याल से, लोगों को पसंद नहीं है, कि वो हो, तो इसकी वज़े से, जब उनको पता चलता है, कि हमारे sex determination, कई बार illegally करवा लिया जाता है, जिसकी वज़े से, उसका क्या कर दिया जाता है, abortion किया जाता है, इसकी वज़े से, एक नन्मी सिजान, जो है, उसकी हम कहते हैं, ना कि uterus के अंदर ही, हम ये बोलते हैं, कि fittal stage में, उसकी death हो जाती है, तो आप सोच के देखे, कि अगर आपको भी, फिटal stage के अंदर, ही आपकी death हो जाती, तो क्या आप आज जो कर रहे हैं, वो कर पाते हैं, नहीं, ये एक illegal use हो गया है, आजकल, MTP का, इस वज़े से, हम ये बोलते हैं, legalized हो गया है, इंडिया के अंदर, कब हुआ legalized, तो ये 1971 में legalized हो गया, there is a situation, पहली बाद तो abortion जो है, possible नहीं है, एक certain age के बाद में, उसके बावजूद भी, कभी-कभी क्या होता है, कि कोई disease के बारे में, diagnose हो जाता है, कि ये disease इसको होगी, या फिर ये mentally, पूरा तरीके से develop नहीं है, इस condition में, कई बावज पैरेंट से decision लेते हैं, कि उसका abortion हो जाए, बट उसके लिए भी, उनको legal fight जो है, लडनी पड़ती है, और sometime ऐसा होता है, कि उनको तब भी, हमें बोलते कि, उनको नहीं मिलती, acceptance कि हाँ भी, abortion करवाले, क्योंकि मुझे और हमारे इंडिया में, legally सबको ये लगता है, कि abortion जो है, that is not good, ये अच्छान नहीं है, क्योंकि हम किसी की हत्या कैसे कर सकते हैं, हम बोलते हैं कि, इंडिया के अंदर एक issue है, जो हमारे society, social health के लिए बहुत ज़रूरी है, तो ये social health की तरफ हमें बोल देते हैं, कि लिया गया step है, तो ये legalized है, 1971 में इंडिया के अंदर, MTV, medical termination of pregnancy, बट इसको some condition में, जो है, use किया जाता है, importance किया है, to avoid unwanted pregnancy, due to causal intercourse, or failure of contraceptive use, during coitus or rape, बिल्कुल, rape के time पे, अगर कोई pregnancy develop हो गए है, तो इस time पे, उसका abortion होना बहुत ज़रूरी है, ये ज़रूरी ज़रूर है, MTP का अगर ये use होता है, तो वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो एक female के mental health को भी गाड़ती है, इस condition के अंदर, उनको MTP, जो है, याने कि medical termination of pregnancy, जो है, ये allowed होता है, and then वो abortion करवाया जा सकता है, और ये बहुत ही important है, ऐसा होना भी चाहिए, और कुछ harmful for, sometimes कभी-कभी ऐसी condition होती है, कि fetus के लिए, या फिर mother के लिए, वो harmful होती है pregnancy, उस condition के अंदर भी, MTP जो है, या unwanted pregnancy के case में, और हम ये बोलते हैं, कि अगर mother को, या फिर fetus को अगर लुकसान हो रहा हो, pregnancy की बज़े से, तो इस case में MTP, जो है, वो important है, तो किस case में important है, वो याद आखना है, question इसी पर, इसी तरीके से पूचा जाता है, चलिए, अभी आगे बढ़ते हैं, फिर आजाते हैं, sexually transmitted disease के बारे में, sexually transmitted diseases, जो है, कई तरह की होती है, question फूचन पूचने, कौन सी disease, sexually transmitted है, इसके बारे में, आगे आप, जो है, discussion करेंगे, बट यहाँ पर, एक छोटा सा, हम बोलते हैं, कि point में आपको बताया गया, तो आपको पता होना चाहिए, तो sexually transmitted diseases, कौन कौन सी है, इसके अंदर आ जाते है, goneria, syphilis, चीक है, कौन से bacteria की वज़े से हो रहा है, falidum bacteria की वज़े से, genital herpes, clamidiasis, इसके अलावा, genital warts, trichomoniasis, hepatitis B, and HIV, जिसकी वज़े से होता है AIDS, तो यह सभी disease, जो है, यह sexually transmitted disease है, और यह disease जो है, यह कब होती है, चीक है, तो यह होती है, हम यह बोलते हैं, कि अगर एक male partner, कई female partner के साथ, sexually relation में हो, या फिर एक female, कई सारे male, जो है, उसके साथ sexually relation में हो, जिन में से किसी को भी disease होने की वज़े से, और उससे, without किसी contraceptive device के use की वज़े से, direct, हम बोलते हैं, कि intercourse की वज़े से, यह diseases जो है, वो transmitted होती है, चीक है, तो इसको अगर रोकना है, यानि कि sexually transmitted diseases को अगर रोकना है, तो contraceptive devices को use करना चाहिए, यानि physical जो devices है, उनको use करना चाहिए, उसकी वज़े से, यह direct, जो हम बोलते हैं कि contact है, वो रुख जाता है genital areas का, चले, sharing of injection needles and surgical instrument with an infected person, यह another method है, hepatitis B and HIV के, क्योंकि cable sexually transmitted नहीं होता है, इसके अलावा अगर injection भी लगा दिया जाए, तो भी fluid Q की contact में आ जाता है, तो इस वज़े से भी disease हो जाती है, blood transfusion की वज़े से, बिल्कुल एक अगर infected person का blood transfer कर दिया जाए, तो इस condition में भी disease हो जाती है, और mother अगर infected है, बिल्कुल HIV, अगर mother को HIV है, तो उसके fittest में भी HIV जो है, वो transmit होगा, ठीक है न, हो सकता है, ये condition भी होगी, चलिए, तो ये another method है, इनके symptoms क्या है, अगर आपको sexually transmitted disease जो है, उनको पहचालना हो, तो सबसे पहले तो genital area में itching होने लग जाती है, थोड़ा सा genital reason में pain भी रहता है, और genital reason जो अदर में swelling आ जाती है, और few discharge जो होता है, तो ये early symptoms है, बाद में symptoms तो ये होंगे, कि इसकी वज़े से क्या होगा, pregnancy जो है, वो develop नहीं हो पाईगी, infertility जो है, वो develop हो जाएगी, sometime अगर कोई pregnancy develop हो गए, तो उसका mid stage में abortion हो जाता है, और हम ये बोलते हैं कि pelvic inflammatory diseases जो हैं, वो हो जाती है, sometime productive tract जो होते हैं, उनमें cancer भी हो जाता है, तो ये later हम बोलते हैं, complications हैं जो develop हो जाते हैं, अगर इन diseases को, अगर इन को अगर हम रोकना है, तो यहां तो क्या हो सकता है कि early stage के अंदर जब ये diagnose हो जाएं, तब इस doctor के पास पहुंचाना, इस condition के अंदर आप इससे बन सकते हो, दूसरा, अगर आप healthy, healthy अगर हम बोलते हैं कि, जो है, use करें, healthy अगर sexual relation हो, जैसे कि गंडव का use करें, तो इस condition के अंदर भी क्या होगा, कि ये transmit नहीं होई थी, दूसरी condition है कि avoid करें, unknown, जो जानते नहीं है, उन partner के साथ में, sexual relation और या फिर multiple, जो है, partners के साथ में, sexual relationship में रहना, इस चीज़ को avoid करें, नहीं तो ये diseases हो सकते हैं, ठीक है, early stage में, जैसे detector और doctor के पास पहुंचे, तब भी इसका treatment हो सकता है, फिर आजाता है, infertility, infertility, naturally, हम बोलते हैं, couples के अंदर, या तो male के अंदर, या female के अंदर, हम बोलते हैं, कि naturally, ऐसा ही condition होती है, कि, या तो, वो capable नहीं होते हैं, कि उनमें gametes तो बनते हैं, बट gametes का fertilization ही होता, सम्टाइम, जो fertilize, हम ये बोलते हैं, कि जो egg है, उसका implantation नहीं हो पाता, क्योंकि uterus जो है, वो proper नहीं होती, for the implantation, और कई बार ऐसा होता है, कि spums बनते हैं, बट spum count अच्छा नहीं होता, इस वज़े से fertilization नहीं हो पाता, सम्टाइम, एग का formation ही नहीं होता, तो ये बहुत सारे ऐसे region है, जिसकी वज़े से infertility डेवलप हो जाती है, ठीक है, तो infertility जो है, उसको treat करने के लिए भी, कई तरीके की, हम बोलते हैं, कि हम बोलते हैं, methods हैं, तो सबसे पहले इसमें बात करेंगे, in vitro fertilization, जिसको हम बोलते हैं, IVF या फिर test tube babies भी जो बोला जाता है, तो test tube के अंदर baby develop नहीं होता है, actual में ये, हम बोलते हैं, जो ये fertilization process होता है, egg and, हम बोलते हैं, sperm की जो meeting है, और जो fertilization है, वो test tube के अंदर करवाया जाए, जब fertilization होगा, और zygote बनेगा, वो zygote फिर क्या करेगा, mitosis करेगा, and हम बोलते हैं, कि 2 से 4, 4 से 8, 8 से 16, जो है, blastomia, जो है, उसका formation होगा, यानि कि जब वो 8 या 16, हम बोलते हैं, कि blastomia वाला जो embryo होगा, उस condition के अंदर, उसका transfer कर दिया जाए, suitable uterus के अंदर, या फिर fallopian tube के अंदर, जिसकी वज़े से pregnancy develop हो सके, तो वो fertilization process, चूँकि हम बाहर करवाते हैं, तब हम उसको क्या बोल देते हैं, test to baby बोल देते हैं, या फिर in vitro fertilization बोल देते हैं, IVF, बोला जाता है, छीक है, तो देखिए, माल लीज़े भी कैसे condition हो रही है, कि एक female है, जिसको हम बोले donor, क्योंकि इसका ova जो है, उसको लिया जा रहा है, एक male है, जिसको husband भी, ये husband है, ये wife है, तो ये है donor, जो sperm देगा, तो इन दोनों को लिया जाता है, ova और sperm को collect किया जाता है, laboratory के अंदर, वही, standardized condition के अंदर, और उनको लेकर, फिर देन, उनका fertilization करवाया जाता है, zygote बना है, ये zygote जो है, दो तरीके से, हम ये बोलते हैं, कि implant किया जा सकता है, देखिए, अगर उसको 8-blastomere की stage में, अगर उसको implant किया जा रहा है, अगर embryo जो है, 8-blastomere से जादा, यानि मालने जे 16-blastomere वाली stage के अंदर हो, चुँकि अब 16 में आ गया है, तो आप भी जानते हैं, कि जब हम लोगों ने पढ़ा था, fertilization के बाद में, तो ऐसा ही होता है, कि 16-blastomere वाला जो होता है, morula, फिर वो क्या होता है, uterus के अंदर, endometrium के अंदर, implant हो जाता है, तो यानि 18-blastomere से जादा अगर है, तो इस condition के अंदर, वो uterus के लिए suitable condition है, कि उसमें implant किया जा सकता है, then हम उसको transfer करते हैं, कहां पर uterus के जाता है, तो इसको हम बोलते है, intrauterine transfer, 8-cell stage में या फिर 16-cell stage के अदर, transfer किया गया, fallopian tube में या फिर यूटरस में, fallopian tube में तो ZIFT, और अगर उसको transfer किया गया, uterus के अदर, then IUT, छीक है, तो ये हो गया first, चलिए, अभी आगे बढ़ते हैं, चलिए, gamut intra fallopian transfer, gamut intra fallopian transfer, किसको बोलते हैं, this method is useful for the females, अभी females क्या होती है, अगर उनके अदर, हम अगर देखने हैं, कि वो OVA उसको produce नहीं कर पा रही है, ठीक है, बट उनका UTERUS जो है, वो suitable रहता है, जिसके अदर fertilized egg, जो है, या zygote जो है, वो वहाँ पे implant हो सकता है, female donor, किसी और का हमने OVA लिया, और हमने जो वाइफ है, जिसके अंदर, उसका खुद का gamut नहीं बन पा रहा है, उसकी फेलोपेंट टूब में उसको transfer कर दिया, then वो अपने ही husband के sperm के साथ में fertilized होकर, and उनके UTERUS के अंदर, जो pregnancy है, उसको develop करके, और बेबी का birth possible है, तो उस method को हमने क्या बोला है, GIFT, चलिए, पिर आगे बढ़ते हैं, फिर आ जाता है, Intracytoplasmic sperm injection, कभी-कभी क्या होता है, laboratory के अंदर ही, जो single, एक ही single sperm जो होता है, उसको directly inject कर दिया जाता है, egg के अंदर, जो आपका हम यह बोलते है, जो egg होता है, female partner का, उसके साथ में egg, उसको inject कर दिया जाता है, जिसके वज़े से, egg जो है, वो fertilized हो जाता है, फिर उस fertilized egg को uterus के अंदर, transfer कर दिया जाता है, तो इसको हम बोलते है, Intracytoplasmic sperm injection, यानि कि ICSI, ICSI, उसको बोला जाता है, ICSI, यानि डारेक्ली sperm जो है, उसके साथ में उसको क्या किया, उसको inject किया है, egg के अंदर, चीक है, fertilized egg को uterus में transfer किया, फिर आजाता है, artificial insemination, यह actual में condition है, artificial insemination का मतलब यह हुआ, कि अगर कोई male है, जिसमें जो की capable नहीं है, for the insemination की sperm, उसको transfer कर सके, और condition यह भी हो सकती है, कि जो sperm है, उसका count जो है, वो कम है, इसकी विज़े से sperm, जो है, वो available नहीं हो रहा है, for the fertilization, तो देखिए, इस condition के अंदर, semen जो होता है, इसको husband को collect किया जाता है, ठीक है, और उसको artificially, हम बोलते हैं, कि vagina के अंदर, जो है, वो उसको अंदर inseminate कर दिया जाता है, फिर वो अपना normal fertilization process, के थूँ, प्रेगनेंसी डेवलेब हो जाती है, बट सरफ insemination जो है, वो artificially हुआ है, इसको हम क्या बोलते हैं, artificial insemination बोल देते हैं, ठीक है, और इसका वही, एक condition ये भी है, कि गर low sperm count होगा, तो इस condition के अंदर भी क्या होता है, कि sometime ऐसा भी होता है, कि खुद के जो male partner है, उसके जो semen है, उसको transfer नहीं करके, किसी और जिसके sperm count ज्यादा होता है, उसका जो semen होता है, उसको transfer कर दिया जाता है, artificially, जिसकी वज़ए से फिर fertilization होके, pregnancy develop हो जाती है, तो दोनो ही condition के अंदर, artificial insemination किया जा सकता है, चीक है, तो artificial insemination, समझ में आगे आपको, चलिए, अभी आगे बढ़ता है, फिर आजाती है, problems of ART, अभी इससे क्या problem हो जाती है, देखे, problem तो यही है, कि परिभी बाद इनकी equipments बहुत महेंगे हैं, costly हैं, और इनकी centers बहुत कम जगह पे हैं, तो जो भी couple है, इन सब चीज़ें के बारे में सोच रहा है, कि उसको अगर, मतलब IBF की तरफ जाना है, या फिर, artificial insemination वगरा कुछ करवाना है, तो इस condition के अंदर, वो उनके लिए costly बहुत होता है, तो हम यह बोलते हैं, economically वो उनको suit नहीं कर पा रहा है, और उसके अलावादे कि emotional, religious and social problems तो बहुत जादा है, यह तो बहुत important है, क्योंकि actual में, जो यह सब चीज़ें, जो यह method जितने भी हैं, यह सब भी laboratoric method हैं, जिसके थूँ जो है, यह process हो रहा है, प्रेगनेसी डेवलप हो रही है, बट फिर भी, हमारी society के अंदर, लोग इतने educated नहीं है, people जो हैं, अभी तक इतने educated हैं, कि वो इन सब चीज़ों, accept नहीं करते हैं, उस प्रेगनेसी को, वो accept नहीं करते हैं, उनको लगता है, पता नहीं क्या हो गया है, ठीक है, तो यह बहुत effect करता है, और emotional तो बिल्कुल बहुत ज़्यादा है, क्योंकि अगर conditions, क्योंकि कई तरह की, हम इसमें techniques हैं, जिसके अंदर कई बार यहों भी है, कि fertilization किसी और male donor के, स्वम की वज़े से हो रहा है, तो वो भी emotional aspect डालता है, तो कई तरह के, हम यह बोलते हैं, कि इसके, हम बोलते हैं, problem science के अंदर, और sometime ऐसा भी होता है, legal adaptation is one of the best method, यह तो है, तो यह सब चीज़े हैं, बट इसमें सबसे अच्छा क्या कर सकते हो, सबसे अच्छा method यह है, कि अगर आप यह सब चीज़ें की तरफ नहीं जाना चाते हैं, और infertile couple हैं, तो better है कि किसी भी बच्चे को adopt करिये, तो उसको भी एक family मिलेगी, और आपकी भी family complete होगी, तो वो सबसे best option है, हमारे birth control के लिए भी, ठीक है, और आपकी infertility problem के लिए भी, तो reproductive health के अंदर, इतना सब कुछ ही है, हमारे पास में समझने के लिए, और ये हैं, आप लोगों के लिए follow up questions, चीक है, तो देखिए, अगर आप लोगों ने, सारा अच्छे से पढ़ा होगा, भी सुना होगा, तो आपको समझ में आ जाएगा, देखिए, फस्ट question, copper releasing IODs are, अभी आप समझ जाएगे, सारे नाम दे दिये गए, लेकिन अभी इनकों में से निकालना है, क्योंकि दो जगे confusion था, मैंने आपको पहले भी बताया, इन questions के answer, आपको comment section में मुझे लिखने है, और diagrammatic questions देने का reason समझ रहे हैं, क्योंकि मैं चाती हूँ, आप diagrams को बहुत प्रॉपर लिख करें, यह कुछ और questions भी है, तो इनके भी आप देखें, screenshot ले लीजिए, और मुझे comment section के अंदर बताईए, right answer, ठीक है, मैं जानती हूँ, यह बहुत छोटा topic है, और आपके mind में clear हो गई होगी picture, आप मुझे इसके answer बता पाएंगे, तो आज के लिए इतना ही, next day मिलेंगे next topic के साथ में, तब तक के लिए, bye bye,